दोस्तों, जब हम अपने गन्ने की बुवाई करते हैं या फिर किसी भी दूसरी फसल की बुवाई करते हैं तो उस समय नाइट्रोजन, फास्फोरस और पोटाश की पूर्ति यूरिया, सिंगल सुपर फास्फेट यानी कि एसएसपी और पोटाश की पूर्ति एमओपी द्वारा करते हैं, या फिर उसमें एनपीके बारह बत्तीस सोलह या कोई दूसरा ग्रेड एनपीके का यूज करते हैं, या दोस्तों डीएपी का प्रयोग करते हैं और हमारे कुछ किसान भाई उसमें एमओपी भी मिला देते हैं। इस प्रकार हम अपने फसलों में इस चीज़ों का प्रयोग करते हैं, यानी कि नाइट्रोजन, फास्फोरस और पोटाश की पूर्ति करते हैं। और हमारे किसान भाई बहुत से ऐसे होते हैं जो अपनी फसल में निराई, गुड़ाई, जुताई, खुदाई के समय कई बार इन चीज़ों का प्रयोग कर लेते हैं, यानी कि डीएपी, एनपीके या फिर कोई दूसरे जो फास्फेटिक खाद होते हैं उनका प्रयोग करते हैं, जिससे हमारी जो फसल की लागत है वो बहुत बढ़ जाती है। और दोस्तों, इस लागत बढ़ने का कारण होता है हमें कई बार विभिन्न प्रकार के फर्टिलाइज़र यूज करना, जिससे हमारा जो मुनाफा है वो कम हो जाता है। अब दोस्तों बात आती है कि इन फर्टिलाइज़र को बार-बार प्रयोग करने से कैसे रोका जाए, यानी कि इनका प्रयोग हम न करके किस पूर्ति द्वारा हम अपने जो फर्टिलाइज़र हैं इनकी पूर्ति कर सकें, यानी कि हम बिना खाद के अपनी जो आगे की जो फसल है उसका प्रयोग कर सकें, यानी कि हमारी जो फसल है वो बिना खाद के प्रयोग से अच्छी ग्रो कैसे हो, अच्छी पैदावार कैसे मिले। तो दोस्तों हम बात कर रहे हैं Mycorrhiza. ये जो Mycorrhiza होता है एक फफूंद होता है, ये हमारे पौधों का मित्र फफूंद होता है, क्योंकि दोस्तों ये जो फफूंद होते हैं ये तीन प्रकार के होते हैं। एक ऐसे फफूंद होते हैं जो हमारी फसलों को नुकसान पहुंचाते हैं, और ऐसे दूसरे फफूंद होते हैं जो हमारी फसलों को नहीं तो नुकसान पहुंचाते हैं और ना ही वो लाभ पहुंचाते हैं। और दोस्तों, और ये जो Mycorrhiza है ये हमारी फसलों के लिए मित्र फफूंद है, यानी कि ये लाभ पहुंचाता है। ये हमारे पौधों से कुछ लेता तो अवश्य है, लेकिन बहुत कम लेता है और ज़्यादा देता है, यानी कि इससे हमारी फसलों को बहुत बड़ा फ़ायदा होता है। और दोस्तों ये फ़ायदा क्या होता है? ये फ़ायदा होता है कि हमारा जो ये Mycorrhiza है हमारे पौधों को फास्फोरस की पूर्ति करता है। दोस्तों इसके साथ साथ ये जिंक और बोरॉन जैसे माइक्रोन्यूट्रिएंट्स की भी पूर्ति करता है। अब दोस्तों ये पूर्ति कैसे करता है? ये दोस्तों ये एक विशेष प्रकार की फफूंद होती है, और जब हमारे पौधे होते हैं, जो हमारी जो ज़मीन में विभिन्न प्रकार के जो जो फास्फोरस पड़े रहते हैं, यानी कि जो फास्फेटिक खाद पड़े रहती हैं, जो फास्फोरस हमारी ज़मीन में फिक्स हो जाते हैं, जिसे हमारे पौधे नहीं ले पाते हैं, या हमारे पौधों की जो जड़ों से वो दूर होते हैं और हमारे पौधे उन्हें नहीं ले पाते हैं और उनका जो प्रयोग है वो बेकार है। और ये फफूंद जो है, ये Mycorrhiza है, हमारे पौधों की जड़ों को उपलब्ध कराता है और हमारे पौधे उसे ले पाते हैं और अच्छे से ग्रहण करते हैं। यानी कि हमें बिना डाले जो फास्फोरस जैसे पोषक तत्व हैं या सूक्ष्म तत्व हैं, वो उनकी पूर्ति हो जाती है, जिससे हमारे पौधों को काफ़ी लाभ मिलता है और हमारी फसल में जो लागत आती है वो कम आती है और मुनाफा ज़्यादा मिलता है। अब दोस्तों, मैं चित्र के माध्यम से आपको बताता हूँ ये किस प्रकार पोषक तत्वों को हमारे पौधों को उपलब्ध कराते हैं।
दोस्तों, Mycorrhiza का पूरा नाम होता है वैस्कुलर अर्बस्कुलर Mycorrhiza. और दोस्तों, ये Mycorrhiza जो काम करता है वो इस प्रकार करता है, जैसे जो हमारे पौधे की जो रूट्स होती हैं तो इनके रूट्स के पास में जो फास्फोरस पड़ा रहता है उसको तो ये हमारे जो प्लांट की जड़ें हैं वो खींच लेती हैं। और लेकिन दोस्तों, जो हमारी जो सॉइल में जो फिक्स होता है फास्फोरस, जैसे दूर होता है या यहाँ पर होता है, यहाँ पर होता है, यहाँ पर होता है, तो ये हमारे जो पौधे की जड़ें हैं इसे दूर से नहीं खींच पाती हैं। और दोस्तों, इसके लिए ये जो Mycorrhiza है हमारा बहुत अच्छा काम करता है। और जो Mycorrhiza जो होता है ये दो प्रकार का होता है, एक होता है एंडोमाइकोराइजा और दूसरा होता है एक्टोमाइकोराइजा। और दोस्तों, जो एंडोमाइकोराइजा होता है ये हमारे पौधे की जो रूट्स के ये जो अंदर अंदर तक होता है, ये अंदर इसकी जो सेल्स होती हैं उनमें ये होता है। और दूसरा होता है एक्टोमाइकोराइजा। ये एक्टोमाइकोराइजा होता है, ये जो बाहर से हमारी जड़ें जो होती हैं इस पर ये ये उलझा होता है, चिपका हुआ होता है और ये विभिन्न प्रकार से ये इसकी जड़ों के चारों तरफ लिपटा होता है। और दोस्तों, इसका जो कार्य होता है वो ये होता है, ये इसका जो जड़ होता है पौधे का, इससे एक सिरा इसका Mycorrhiza के जो स्पोर्स होते हैं वो यहाँ चिपका होता है और जो ये धीरे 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 ये बढ़ता चला जाता है और यहाँ तक ये आ जाता है जहाँ हमारी जो खाद होती हैं तो इसे यहाँ से ये अपने अंदर प्रवेश कराकर ये पौधे की जड़ों को दे देता है। इस प्रकार ये कार्य करता है। और ये जो Mycorrhiza होता है, ये जो फंगस होता है, ये इस प्रकार ये विस्तार कर लेता है और हमारी जो जड़ों से ये चलकर ये धीरे धीरे ये बहुत बड़े एरिए में ये अपना कब्जा जमा लेता है। और दोस्तों, ये पौधे से तो बहुत कुछ कम लेता है, लेकिन हमारे पौधों को ये बहुत कुछ देता है।
जैसा हम इसका विस्तार से आपको बता चुके हैं। और दोस्तों, इस प्रकार Mycorrhiza हमारी जड़ों को, जो हमारी मिट्टी में, जो सोयल में जो फिक्स जो फास्फोरस आदि पड़े होते हैं या जो हम डालते हैं और हमारे पौधे की जड़ों से दूर होते हैं, उनको ये ये जो ले लेता है और हमारे पौधे की जड़ों को देता है, जिससे हमारे पौधे की जड़ें बिना फास्फोरस यानी कि बिना खाद डाले हुए पूरी फसल ये देता रहता है।
तो दोस्तों, इस प्रकार ये जो Mycorrhiza है हमारे पौधों की जड़ों को विभिन्न प्रकार के जो पोषक तत्व और माइक्रोन्यूट्रिएंट्स हैं ये पूरी फसल उपलब्ध कराता है। जब तक हमारी फसल रहती है ये उपलब्ध कराता है। दोस्तों, बस हमें सिंचाई की आवश्यकता होती है, यानी कि जब नमी होती है तब ये फफूंद जिंदा रह पाते हैं और इनका विकास हो पाता है। अब दोस्तों बात आती है कि इसका प्रयोग कैसे किया जाए। तो दोस्तों सबसे पहले बात करते हैं मात्रा की। हमें इसकी जो मात्रा है चार किलो प्रति एकड़ के हिसाब से लेकर इसे मिट्टी में मिलाकर प्रयोग करना चाहिए। और दोस्तों इसे हम जो गोबर का खाद होता है उसमें मिलाकर भी प्रयोग करते हैं। लेकिन दोस्तों उसके बाद हमें सिंचाई अवश्य कर देनी चाहिए, क्योंकि दोस्तों ये एक प्रकार का फफूंद है, एक प्रकार का फंगस है और फंगस दोस्तों कोई सी भी सही वो नमी में ज़्यादा विकास करती है, यानी कि उसका फैलाव अच्छा होता है। और जितना ज़्यादा इसका फैलाव होगा, जितना ज़्यादा इसका विकास होगा, उतने ये काम करेगी और हमारी फसल को सहायता प्रदान करेगी, यानी हमारी फसल की जो पैदावार है वो बढ़ाएगी। तो दोस्तों अब इसमें कुछ सावधानी बरतने की आवश्यकता है। तो दोस्तों जब आप इस Mycorrhiza को लाएं तो इसका जो भंडारण है या आप अपने घर पर रखते हैं तो इसे सूरज की लाइट से दूर रखें, यानी कि इसे नमी वाले स्थान पर रखें जहाँ नमी रहती हो, छाया रहती हो। और दोस्तों इसका जो प्रयोग है हमें ज़्यादा तेज़ धूप में नहीं करना चाहिए। और हम जब अपने खेत में से प्रयोग करते हैं, मिट्टी में या गोबर के खाद में मिलाते हैं, तो किसी पेड़ की छाया के नीचे इसे मिलाना चाहिए और हमें प्रयोग करने के बाद तुरंत सिंचाई करनी चाहिए। तो दोस्तों इस प्रकार यदि आप इस Mycorrhiza का प्रयोग करते हैं तो आप अपनी पैदावार ज़्यादा ले सकते हैं और दोस्तों ज़्यादा पैदावार के साथ साथ अपनी लागत भी घटा सकते हैं। तो दोस्तों यदि वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, दोस्तों में शेयर कीजिए और चैनल पर इसी प्रकार के वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन का बटन है उसे भी प्रेस कर दें। तो दोस्तों इस वीडियो करते हैं समाप्त, अगले वीडियो में फिर मिलेंगे। नमस्कार।